हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं राहुल सिंह आपका अपना YouTube channel Bihar defence express पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोगों को psl का बहुत सारा कमेंट आता है, सर psl पर वीडियो बनाइए, psl का cutoff कितना आने वाला है, क्या होगा, क्या प्रोसीजर है, कैसे आता है, स्टेट वाइज आता है या ऑल इंडिया आता है। तो हम इसमें टोटली चीज़ का डिस्कस करेंगे, तो टोटली चीज़ आपका जो है पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, एक भी डाउट नहीं होगा जो आप लोग को नहीं बचेगा। तो बस आप लोग से रिक्वेस्ट इतना ही है कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो आप लोग पूरा समझ पाइएगा। तो तबीयत खराब है इसलिए अच्छा सा आवाज़ नहीं निकल पा रही है। तो हम लोग समझते हैं कि psl आखिर होता क्या है। psl के एयरफोर्स के फॉर्म में बोला जाए तो इसको बोलते हैं Provisional Select List. आप स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे कि इसका फुल फॉर्म जो होता है Provisional Select List इसको बोला जाता है। आखिर ये जारी कैसे होता है? जब भी कोई, क्योंकि एयरफोर्स आपने दिया एग्जाम, आपने एग्जाम एयरफोर्स दिया तो ये देखे होंगे कि दो फेज में होता है। आपने अति ये स्टार एग्जाम दिया हुआ तो फेज वन में रिटन होता है, देन दो फेज सेकंड फेज में मेडिकल होती है या फिजिकल कहा जाए। दूसरी तरह रैली में पहला आपका फेज, पहला फेज, फेज हुआ जिसमें रनिंग वगैरह हुआ, दूसरा फेज हुआ मेडिकल। तो psl जब भी निकलता है वो मेडिकल के बाद निकलता है, मेडिकल से पहले कभी psl नहीं निकलता है। तो सबको ये डाउट आ रहा हो कि सर इकतीस अक्टूबर को जो डेट दे दिया है, इकतीस अक्टूबर को क्या इकतीस अक्टूबर को psl आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा इकतीस अक्टूबर को, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि बिना मेडिकल से पहले psl जारी नहीं होगा। आप देखते हैं कि psl का प्रोसीजर क्या होता है, psl कैसे जारी किया जाता है। मैंने पहले ही बता दिया कि psl कभी भी स्टेट वाइज नहीं आता है, वो पूरा ऑल इंडिया आता है। आप psl के जानने के लिए छोटी सी बात है कि ये psl आपका फाइनल merit लिस्ट तय नहीं करती है। एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग देखते हैं कि psl कैसे जारी किया जाता है। नीचे डायग्राम है जो आके आप, आपको इसका ये करेंगे, नीचे डायग्राम है जिसको हम लाते हैं। देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि psl है, ठीक है ना, अब हम लोग समझते हैं psl, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि सबसे राइट लेफ्ट साइड से, देखिए पेन लेने दीजिए, ये देख रहे हैं, ये देख रहे हैं मेरिट पोजीशन। जब भी psl निकलता है तो आपको नंबर के अकॉर्डिंग रैंक तय की जाती है, मतलब आपका नंबर जितना बेस्ट अच्छा रहेगा उसके अनुसार आपका रैंक दिया जाएगा। आपका जितना अच्छा नंबर रहेगा जितना अच्छा रैंक मिलेगा। रैंक मिलने से क्या होता है कि सर आपका सिलेक्शन जो है ना वो आपका परसेंटेज जो है बढ़ जाता है। तो परसेंटेज कैसे बढ़ेगा? जिनका रैंक मान लीजिए कि वैकेंसी तीन हजार है, अब psl में चार हजार दे, दे दिया, तो जिसका ज्यादा रैंक रहेगा चांसेज उसका अच्छा बनता है, जिसका नीचे रैंक रहेगा वो वेटिंग में रहेंगे। तब सुन लेते psl में किसका किसका नाम आता है। तो आप उसके बगल में जस्ट उसके बगल में देख रहे होंगे ए एस, इसको बोलते हैं एयरफोर्स सिलेक्शन सेंटर। ये आठ पांच छह चार जितना भी इंडिया में सिलेक्शन सेंटर, जैसे बीटा के लिए जाए तो बीटा का एयरफोर्स सिलेक्शन टेन है। ये मैंने एक पेज लिया है, बाकी पेज है। इसमें आपका जो रोल नंबर था, ये रोल नंबर है, इसमें नाम और इसमें डेट ऑफ बर्थ। आप देख लेते हैं कि psl में आखिर आता कौन कौन है।
मैंने ऊपर भी दिखाया था, ऊपर भी दिखा देंगे, जो फिट कैंडिडेट है वो भी psl जो मेडिकल में फिट होंगे वो भी आएंगे, जो मेडिकल में अनफिट होंगे वो भी आएंगे, ठीक है ना। और जो मेडिकल में मतलब फिट में अनफिट में प्रेजेंट हुए और फिट में प्रेजेंट नहीं हुए, मतलब ध्यान उसका प्रेजेंट नहीं हुए, उसका भी लिस्ट है, क्योंकि उसने उन्होंने फेज वन एग्जामिनेशन था उसमें बैठा, ये एग्जामिनेशन पर बनता है तो एग्जामिनेशन में बैठा है तो उस पर बनेगा। देन आप लोगों को कोई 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 लड़के होंगे, जैसे रिमार्क दिया गया है, किसी किसी को होगा एस भी दिए होंगे, एस ए भी डॉक्यूमेंट, मतलब डॉक्यूमेंट पर जिसको वेरिफिकेशन नहीं हुआ होगा, किसी के पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं ले गए होंगे, तो उनको तीन मंथ का टाइम दिया हुआ, तीन या दो मंथ का टाइम दिया गया होगा, उन कैंडिडेटों का भी नाम इसमें जारी किया जाता है, ठीक है, उन कैंडिडेटों का भी नाम इसमें जारी किया जाता है। तो हम लोग समझते हैं, पहले हम लोग समझेंगे कि psl में किसका किसका नाम आता है। जो फिट कैंडिडेट है उनका भी नाम आएगा, अनफिट कैंडिडेट है उनका भी नाम आएगा, एब्सेंट किए उनका भी नाम आएगा, और जिनको डॉक्यूमेंट के लिए पेंडिंग रख दिया गया है उनका भी नाम आएगा। इसमें सभी का नाम आएगा psl में। तो आपने ये psl समझ लिया कि psl में किनका किनका नाम आता है। अब हम लोग ऊपर जो cutoff तय किए थे, cutoff कैसे तय करते हैं वो हम लोग समझते हैं, आपका एक भी डाउट नहीं बचेगा। हम लोग आप ऊपर चलते हैं। अब cutoff कितनी होती है psl के, सो समझ लेते हैं। अब आप लोगों को डाउट आ रहा होगा, उसके बाद हम लोग बैच करेंगे, ये INTAKE लिख रहे हैं, INTAKE क्या है लिख रहे हैं, इसको भी हम लोग समझेंगे कि इस बार सीट कितनी है, तो हम लोग को चांसेस कितना बनता है। तो हम लोग सीट पे बात करते हैं, तो हम लोग पहले समझ जाते हैं कि cutoff कितनी बनती है। मैंने एयरफोर्स के पिछले तीन से चार साल का बैक का मैंने psl का स्टडी किया कि cutoff कितना गया है। तो कभी भी एयरफोर्स का एक्स ग्रुप का, हम यहाँ एक्स ग्रुप का बात कर रहे हैं, ठीक है, ग्रुप का बात करें, एक्स ग्रुप का कभी भी cutoff गया है तो कहा जाए चालीस परसेंट से लेके पचास परसेंट, कहने का मतलब सत्तर का, तो सत्तर का चालीस परसेंट अट्ठाईस से लेके पैंतीस, इससे ज्यादा कभी भी एयरफोर्स का cutoff नहीं गया है। हम ये सौ परसेंट कह सकते हैं कि इससे ज्यादा cutoff जाने के चांसेस psl का बनता भी नहीं है। psl का नौकी मेरिट लिस्ट, enrollment lits का बात नहीं करें, हम psl का बात करें, सौ परसेंट कह सकते हैं कि अट्ठाईस से पैंतीस नंबर से ज्यादा psl का cutoff नहीं जाएगा। वो जो कैंडिडेट कमेंट करे कि सर मेरा पचास है साठ है, अच्छी बात है, आप लोग का अच्छा नंबर है तो आप लोग का रैंक अच्छा आएगा, पॉसिबिलिटी है बन जाएगी, सभी का जॉब लगे, हम यही कामना करते हैं कि आप लोग लोग सबका सिलेक्शन इस बार हो जाए। ये मैंने बताया psl का cutoff इतना जाएगा। अब बात करते हैं कि सीट कितनी है। तो हम लोग अभी लोग आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे INTAKE मैंने लिखा है INTAKE जीरो वन, ये INTAKE जीरो वन का है लिखा है। अब हम लोग इसके लिए एक बेसिक चीज समझने की बात है, पूरा डाउट क्लियर हो जाए। एयरफोर्स जो है साल में दो बैच निकालती है, जैसे बैच निकालती है तो जैसे अभी 20 चल रहा है, 2020 चल रहा है, अभी 2020 चल रहा है, तो इसमें दो बैच बनी है, एक बनी INTAKE 0 2021, ठीक है, और दूसरी बैच बनी 0 2021। दो बैच हमेशा एयरफोर्स जो बनाती है, इसमें एक्स ग्रुप भी आएंगे और वाई ग्रुप भी, दोनों में एक्स ग्रुप वाई ग्रुप रहते हैं। अब, अब सर, अब, अब डाउट आ रहा है सर यहाँ INTAKE 01 20 20 21 का है लिखे। अब समझते हैं, जब एयरफोर्स की जब वैकेंसी जब जो आई थी, जो कि 4 नवंबर से एग्जाम होने वाला, उसमें साफ तौर पे कहा गया था कि ये INTAKE 01 2020 का वैकेंसी है। उसमें आप प्रोस्पेक्टर में जाके पढ़ सकते हैं, जो इंस्ट्रक्शन दिया गया था उसमें टोटली चीज दिया गया है कि ये चीज है। उसके बाद क्या हुआ कि जैसे एग्जाम का डेट आया है, देख लीजिए, उसका मैंने पेज भी ले लिया है, अब तो अच्छा से समझ पाओगे आप ये चीज, इसका इसी में समझते हैं इस चीज में। जब ये वैकेंसी आई थी तो उस टाइम आप नहीं जाके है तो स्टार्ट वाला जो वैकेंसी आई थी वो देख सकते हैं। उसमें कहा क्या गया था, ये वैकेंसी जो INTAKE यहां पर देख रहे हैं, ये वहां INTAKE आप जाकर देखोगे ऊपर तो 01 2020 है। तो किया क्या गया है कि वैकेंसी को बदल दिया गया है। जो एयरफोर्स के फर्स्ट बैच जो थी zero one, zero one twenty twenty one, इसको बदल दिया गया रैली में। ये जो एग्जाम दिसंबर में जब फॉर्म है, जन्म मार्च में एग्जाम होने वाला था, इसको बदल दिया गया INTAKE 2 2021 में। तो ये आपको एग्जाम के थ्रू लिया गया है, ये आपको रैली के थ्रू लिया गया है। अब बोले सर ये कैसे अप्रूव कर दीजिएगा कि twenty zero one twenty twenty one ये जो रैली जो आपने बताया ये कैसे रैली मिली है। तो आपने जो रैली का फॉर्म देखे होंगे, मैंने उसका भी पेज ले लिया है। जब ये आपने देखिए जिसमें जो आपका psl का डेट जो है ये दानापुर का 10 एन वन सिलेक्शन सेंटर बिहटा पटना देख रहे हैं, ये 31 अक्टूबर को बताया गया, लेकिन 31 अक्टूबर को पॉसिबल नहीं है कि आ पाएगा। इसमें सीधा कह दिया गया, देखो नीचे, validity for psl has been 6 month for the date of display has, has shall be applicable for का फॉर ओनली INTAKE इतना। इसमें सीधा कह दिया गया है कि psl, psl के वैलिडिटी आप लोगों को भी पता भी होगा कि psl जब भी निकलता है उसके बाद इसका 6 मंथ का ही वैलिडिटी होती है, 6 मंथ का ही वैलिडिटी इसकी होती है psl का। ये सीधी बात करते हैं कि INTAKE 0 2021 में ये हो जाएगी, तो रैली का बैच जो है इससे बनेगा। अब हम लोग, मैंने अब आप लोगों ने समझ गया, अब हम लोग ऊपर चलते हैं और देखते हैं क्या है आपसे।
तो ये psl का मैंने बताया कि कि बैच जो है इस बार रैली का बैच intake 2021 से बनेगा। कटअप मैंने बता दिया कि 35 से 40 के बीच में कटअप, उससे ज्यादा कटअप नहीं रहने का है। अब लोग समझते हैं कि सीट कितनी रहेगी इस बार psl में, सीट कितनी रहेगी और ये मतलब कितना का इस बार सिलेक्शन होने वाला है। मैंने एक आप नहीं हो सकता है तो आप गूगल पे जाके लिखोगे कि एक्स ग्रुप psl psl 20 मतलब intake 2/1 2020 कर देना, मतलब कहने का मतलब ये जो अभी अभी तो बैच चला था, ये बैच चला था ना, ये है ना, इसके जगह आप क्या कर देना, खाली 2020 डाल के इसके टू जगह, ये अभी एयरफोर्स के साइड पे ये बैच अवेलेबल है, उसमें आप जाके देखोगे तो उसमें सीधा टोटली चीज psl का भी, psl का भी लिस्ट है, enrollment lits भी है, ऑल इंडिया जब भी आती है ये सब ऑल इंडिया आती है। उसमें मैं आपका सीट का मतलब एक्सप्लेन करता हूं कि सीट किस अनुसार से है। जब एक्स ग्रुप आया था तो उसका psl का डेटा, psl का जो लिस्ट आया तो psl में टोटली अड़तालीस सॉरी तैतालीस सौ बत्तीस कैंडिडेट, तैतालीस सौ बत्तीस कैंडिडेट जो थे उनको psl में नाम दिया गया पिछले वैकेंसी में, पिछले बजे जो दिसंबर में आई थी 2019 के दिसंबर में, उसमें जो बैच बनी थी, जैसे ये बैच में कौन सा इनटेक ले लेते हैं तब फिर गड़बड़ हो जाएगा, intake 2 दो हजार ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी ये बैच जो बनी थी इसमें हम psl का जिक्र करते हैं। इसमें psl जब बना था तो psl में आया था बत्तीस सॉरी तैतालीस बत्तीस psl में टोटली कैंडिडेट का नाम आया। cutoff कितना दिया गया था इसका, इसका cutoff दिया गया था 28। आप जाके देख सकते हैं इसका 28 cutoff रखा गया था psl का। सिलेक्शन कितना का हुआ था तो तैतालीस सौ बत्तीस बत्तीस कैंडिडेट जो था psl में सिलेक्ट हुए थे। Then merit जब बना तो मेरिट जब बना एक्स ग्रुप का, ये psl जो मैंने बताया तैतालीस बत्तीस ये एक्स ग्रुप का है। जब इनका फाइनल enrollment lits बना तो enrollment lits में कैंडिडेट का संख्या आ गया था 2880, इसका cutoff रखा गया था 35, enrollment lits का 35 था और इतना लड़का का छटाई हुआ, छट के कितना आया 2880। ये था ऑल इंडिया, ऑल इंडिया में कि हर स्टेट आ जाएगी। तो हम लोग बात कर लेते हैं कि बीटा में कितनी सिलेक्शन हुई थी। तो बीटा में इसी बैच पिछले साल के एक्स ग्रुप के बैच में बीटा में सिलेक्शन हुआ था 223 कैंडिडेट का था जो पिछला बार सिलेक्शन हुआ था। तो इस बार हम लेके चलते हैं कि इस बार कितनी सीट हो सकती है। इस बार हम सीट लेके चलते हैं तो इस बार भी सीट जो अनुमानित सीट है जो हम बता सकते हैं, इस बार भी सीट आपका 200 से 20 से लेकर 230 से ज्यादा, इससे ज्यादा सीट नहीं होगी, 200 से नीचे भी नहीं होगी और 230 से ऊपर भी नहीं होगी, क्योंकि अभी, अभी और सो कुछ कुछ स्टेट है जहां रैली होनी बाकी है। तो जब तक रैली पूरा कंप्लीट नहीं होती है तब तक तब तक enrollment lits नहीं बने। enrollment lits जहां तक हमको उम्मीद लगता है जनवरी से पहले enrollment lits आने वाली नहीं है। तो मैंने पूरी डाउट क्लियर कर दी।
कि दानापुर में कितनी सीट थी, पिछले बार psl का cutoff कितना गया था, इस बार cutoff कितना जा सकता है, psl में पिछले बार कितना कैंडिडेट को लिया गया था, इस बार जो psl जो मतलब सिलेक्शन हुआ enrollment lits में कितना का सिलेक्शन हुआ, उसका cutoff कितनी थी, टोटली चीज बता दिया कि psl में कौन आता है और इस बार बैच जो बनने वाला है रैली का वो कौन सा बैच बनेगा। टोटली चीज मैंने इसे डाउट क्लियर कर दिया। फिर भी कोई डाउट है आपको तो आप टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो या पर्सनली हमको टेलीग्राम में मैसेज करना, मैं पूरा उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करने की कोशिश, मैंने अपनी तरफ से पूरा आपको समझाने की कोशिश किया, फिर भी कोई डाउट रह चुका है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, उसका मैं सोल्यूशन आप लोग को जरूर दूंगा, उस टॉपिक पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में जय हिंद जय भारत।